भारत सरकार के वृहद स्तर पर चलाए गए वैक्सीनेशन ड्राइव से देश में कोविड 19 की समस्या को काफी हद तक नियंत्रित कर लिया गया है। कुछ इलाकों में अभी भी कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं। इसे ध्यान में रखते हुए कोरबा जिले में स्वास्थ्य विभाग ने अपनी तैयारी कर रखी है। हवन की यहाँ पर कोरोना की स्थिति संकटात्मक है। बीते दो वर्षों में कोरोना वायरस को लेकर छत्तीसगढ़ सहित देश भर में हाहाकार की स्थिति बनी रही। इसके चलते बड़ी संख्या में जिंदगियां समाप्त हो गई है, जो बहुत सारी जिंदगी के ऊपर ढेर सारी दिक्कतें आई थी। भारत सरकार ने समस्या पर संज्ञान लेने के साथ अलग-अलग आयु समूह के लोगों को वैक्सीन से लाभान्वित किया। इसी के नतीजा है कि कोरोना पर लगाम लगा रहा है। फिर भी कुछ हिस्सों की समस्या को देखते हुए कोरबा जिले में भी सुरक्षा के लिहाज से सतर्कता बढ़ाई जा रही है। जिला अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर गोपाल कंवर ने बताया कि हमारे यहाँ आइसोलेशन वार्ड मौजूद है और सफेद भी सुरक्षित है। साथ ही डॉक्टर गोपाल कंवर ने बताया कि जिले में प्रतिदिन 100 से 150 कोरोना की जांच हो रही है, लेकिन कोई भी रिपोर्ट पॉजिटिव अभी तक नहीं बताई गई है। पिछले अनुभवों को देखते हुए अभी भी लोगों ने अपने आप को सावधान रख रखा है। सावधानी के तौर पर मास्क का उपयोग किया जाना यह दर्शाता है कि अतीत को लोग इतना आसानी से नहीं भूलना चाहते हैं।
कोरोना को लेकर किस तरह की तैयारी है? मतलब कोई अभी तक
कोरोना का भी हमारे पास कोई मरीज सच तो नहीं है, पर हमारे पास आइसोलेशन वार्ड जो रखा हुआ है उसमें तीन चार बेड अभी रखा हुआ है, जब तक अभी हमारे पास कोई कोरोना के मरीज है नहीं इस समय। पर आगे की तैयारी है, जब भी कभी होगा तो अपन उसके लिए देखेंगे जितना संख्या बढ़ती है उसके हिसाब से, क्योंकि सीपेट प्रशासन की तरफ से सीपेट वहाँ पर ऑलरेडी एक हज़ार बेड का बना ही हुआ है, तो हम लोग वैसे तैयार हैं, मतलब इतनी संख्या बढ़ती है तो हम लोग उसके कर लेंगे।
जाँच जाँच हो रहा है क्या? कितने दिन
हाँ, उसकी जाँच डेली हो रही है, पर अभी तक रिपोर्ट कोई पॉजिटिव नहीं आया। सौ डेढ़ सौ सैंपल आते हैं हमारे पास अभी डेली, प्रतिदिन आ रहे हैं।
प्रतिदिन?